Hello student, I am Nitin from Veena classes. Students, आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं thermal properties of matter का एक important topic principle of calorimeter, जिसे हम प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री भी कहते हैं। इसे law of mixture के नाम से भी जाना जाता है। स्टूडेंट्स, रही बात इनके नोट्स की, तो मैंने आपको फ्री में ऑलरेडी डिलीवर कर दिए हैं। यदि आप देख नहीं पाए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई, जाके आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो भी मिल सके और आप अपनी स्टडी कर सकें। स्टूडेंट्स, तो जानते हैं अपना आज का लेक्चर शेड्यूल क्या है। आज का हमारा लेक्चर है लेक्चर इक्कीस, जिसमें हम स्टडी करने वाले हैं प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमीटर, जिसे आप law of mixture के नाम से भी जानते हैं। सो स्टूडेंट्स, यदि प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा है, इसे प्रिसाइसली करना हो तो उस प्रीवियस लेक्चर को देखना जरूरी है। यदि नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाके देख सकते हैं ताकि ये बेहतर समझा जा सके। सो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का लेक्चर, प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमीटर या law of mixture. So student, हम देखते हैं कि हमारे पास दो सब्सटेंस है जिसमें एक का टेम्परेचर काफ़ी हाई है और एक का टेम्परेचर बिल्कुल लो है, मतलब एक हॉट है और एक कोल्ड है। यदि हम उन दोनों को देखते हैं और उन दोनों को कांटेक्ट में रख देते हैं स्टूडेंट्स, तो ऑब्वियसली हमें पता है कि हीट ट्रांसफर होने लगती है। और कहाँ से होती है हीट ट्रांसफर? होती है हॉट से कोल्ड की ओर। और कब तक होती है? ये होती है जब तक दोनों का एक कॉमन टेम्परेचर ना बन जाए। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि दो सब्सटेंस यहाँ दिखाए गए हैं। ये दो सब्सटेंस देखिए, मैंने एक डार्क ब्राउन कलर में पेंट किया हुआ है, यहाँ पे शेड किया हुआ है, उसका टेम्परेचर हाई है, और जो दूसरा है वो कोल्ड सब्सटेंस है जिसका टेम्परेचर लो है। अब यहाँ मैंने दोनों को कांटेक्ट में रख दिया, देख रहे हैं आप, कांटेक्ट में रख दिया। उसके बाद ये एरो मैंने शो किया है कि हीट जो हो रही है वो हाई लेवल से लो लेवल की ओर जा रही है, या मतलब हॉट सब्सटेंस से कोल्ड सब्सटेंस की ओर जा रही है, और वो तब तक जा रही है जब तक कि दोनों का टेम्परेचर सेम ना हो जाए। देखिए यहाँ दोनों के कलर सेम बताए गए, मतलब दोनों का टेम्परेचर सेम हो गया है और इनका टेम्परेचर कॉमन है जो टी है, या टी के रूप से बताया गया है। यही बात नीचे लिखकर मेंशन की हुई, मैं आपको बताता हूँ। If two objects of different temperatures are in contact, देखिए two objects of different temperatures are in contact with each other, heat flows from higher temperature to lower temperature till both have equal temperature. दोनों के जब तक टेम्परेचर इक्वल नहीं होते तब तक हीट उस पर फ्लो होती रहेगी हॉट ऑब्जेक्ट से कोल्ड ऑब्जेक्ट की तरफ। क्यों और कब कब ये चीज़ बिल्कुल सही मानी जाती है? जब हीट का कोई लॉस ना हो। किसके द्वारा? कंडक्शन के द्वारा, कन्वेक्शन के द्वारा और रेडिएशन के द्वारा। ये तीन जो है वो तरीके हैं, वो तीन मोड्स है जिनसे हीट रिलीज होती है और ऑब्जेक्ट से चली जाती है। तो एक तो कंडक्शन से भी लॉस नहीं होना चाहिए, कन्वेक्शन से भी लॉस नहीं होना चाहिए और रेडिएशन से भी लॉस नहीं होना चाहिए। यदि इन तीनों मोड्स में हीट लॉस नहीं होती है तो जितनी हीट हॉट ऑब्जेक्ट दे रहा है उतनी हीट जो है कोल्ड ऑब्जेक्ट गेन कर लेगा। सो स्टूडेंट्स, यहाँ वही बात कही कि heat lost by the substance is equal to heat gain by cold substance. Heat lost by hot substance, hot substance जितनी हीट को लॉस कर रहा है उतनी ही हीट कोल्ड सब्सटेंस गेन कर रहा है।
So for substance A हम ये मान लेते हैं कि उसका मास एम वन है और स्पेसिफिक हीट एस वन है, पहले वाले के जिसका टेम्परेचर ज़्यादा है, और दूसरा जिसका टेम्परेचर कम है उसका मास हम एम टू मान लेते हैं और उसकी स्पेसिफिक हीट को एस टू मान लेते हैं। और कॉमन टेम्परेचर उनका टी डिग्री सेंटीग्रेड हो गया है जब वो एक इक्विलिब्रियम स्टेट में आ गए हैं। अब यहाँ हम देखते हैं कि heat loss by substance A, इसको हम कैलकुलेट करें तो उसका फार्मूला हमारे पास है एम एस टी। अब उस फार्मूले के अकॉर्डिंग हम सब्सटेंस ए के लिए देखेंगे तो वो होगा एम वन, क्योंकि हम ऑलरेडी मान चुके हैं एम वन और एस वन जो मैंने अभी आपको बताया। देखिए यहाँ पर मास एम वन है और हीट एस वन है, इसी को हम यूज़ कर रहे हैं एम वन एस वन। और इसका जो टेम्परेचर है, इसका टेम्परेचर टी वन था, उसमें से टी माइनस, क्योंकि कॉमन टेम्परेचर टी है, टी वन में से कॉमन माइनस टेम्परेचर को माइनस करना होगा तो अब टेम्परेचर की वैल्यू हमें यहाँ मिल जाएगी। ठीक उसी प्रकार यदि हम बात करें कि गेन कितनी की है जो कोल्ड था उसने, तो उसने गेन जो की है वो है एम एस टी, मतलब इसमें हम मेंशन करेंगे तो उसके लिए हमने एम टू माना था, स्पेसिफिक हीट को एस टू माना था, और जो टेम्परेचर होगा स्टूडेंट्स वो टी माइनस टी टू होगा। क्यों होगा? क्योंकि टी जो है वो कॉमन टेम्परेचर है और कॉमन टेम्परेचर से कम टेम्परेचर जो कोल्ड का था तो कम टेम्परेचर इसमें से माइनस किया तो ये दोनों टेम्परेचर की हमारे पास वैल्यूज आ गई। कितना बड़ इसने लॉस किया है, हीट को कितना लॉस किया है हॉट वाले सब्सटेंस ने, और कितना गेन किया है कोल्ड वाले सब्सटेंस ने। अब students according to principle of calorimetry heat lost किसके इक्वल होती है? हीट गेन के इक्वल होती है। तो ये जो है मेन प्रिंसिपल है कि जितनी हीट लॉस हो रही उतनी गेन हो रही। तो हम हीट लॉस को देख रहे हैं, हमने अभी यहाँ देखा M one S one T one minus T, और हीट गेन वो हमने देखा था M two S two T minus T two. So students ये जो होता है ये हमारे कैलोरीमेट्री का प्रिंसिपल होता है। तो I think ये आपको समझ में आ गया होगा कि इसका प्रिंसिपल क्या है। और एक सिंपल सी बात है, और थोड़ा समझने की बात है कि जितनी हॉट ने दी है एनर्जी उतनी कोल्ड ने ली है, मतलब जितनी दी हुई वैल्यू है उतनी ली हुई वैल्यू के इक्वल हो जाता है। यही एक प्रिंसिपल इसको हमने स्टडी किया है। अब यहाँ पे कुछ ऐसे पॉइंट्स भी है जिनको हम स्टडी करें तो हमारा नॉलेज जो है एनहेंस करता है। यहाँ देखें आप, यहाँ एक बहुत अच्छी सी बात बताई गई है कि वाटर के लिए specific heat one calorie per degree one calorie per gram per degree centigrade है और molar specific heat eighteen calorie per mole per kelvin है। सो स्टूडेंट्स ये वो पॉइंट है जिन्हें हमें याद रखने चाहिए ताकि हम न्यूमेरिकल को भी अच्छे से सॉल्व कर सकें और हमारी कंपटीशन की बेस भी मजबूत कर सकें। दूसरी बात, यहाँ हाइड्रोजन का एक फैक्ट दिया हुआ है, वो देखें आप। हाइड्रोजन के लिए hydrogen has highest specific heat among all solids, liquid and gases. मतलब कोई ये क्वेश्चन है ऐसा कि सबसे हाईएस्ट स्पेसिफिक हीट तीनों में, लिक्विड, सॉलिड और गैस में देखा है तो वो होती है हाइड्रोजन की। स्टूडेंट्स मुझे लगता है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि आपको समझ में आया तो एक बार इसको रिवाइज करके फिर से एक बार लिख के देख लें, प्रिसाइसनेस बढ़ जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay blessed and good bye.